हाय, मैं हूं जीशा और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Cinema Show. आज के शो में बात करेंगे Adipurush की। फिल्म की trolling पर Om Raut ने क्या जवाब दिया, साथ ही किस स्टूडियो ने फिल्म पर चोरी का आरोप लगाया, अक्षय कुमार की Ram Setu का ट्रेलर कब आएगा, एक्ट्रेस मंदाना करीमी ने बॉलीवुड छोड़ने का फैसला क्यों किया, pushpa 2 में कौन सा रोल करने वाले हैं Arjun Kapoor, जानेंगे सिनेमा की तमाम बड़ी खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। हॉलीवुड एक्ट्रेस Angelina Jolie ने अपने पूर्व पति ब्रैड पिट के खिलाफ हिंसा करने का आरोप लगाया है। उनके मुताबिक 2016 की एक फ्लाइट में ब्रैड ने उनके एक बच्चे का गला दबाने की कोशिश की, साथ ही दूसरे पर हमला किया। एंजेलिना ने इस घटना के 5 दिन बाद तलाक के लिए फाइल कर दिया था। जॉर्ज आर आर मार्टिन की नई किताब the rise of the dragon 25 October को रिलीज होने जा रही है। हालांकि उससे पहले जीओटी फैंस इसका बॉयकॉट करने में जुटे हैं। उनका कहना है कि इस किताब के को ऑथर रंग भेदी टिप्पणी करते रहे हैं, इस वजह से किताब का बहिष्कार किया जा रहा है। बॉलीवुड हंगामा में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक Arjun Kapoor Pushpa the rule में काम कर सकते हैं। रिपोर्ट के अनुसार वो फिल्म में एक पुलिस वाले का किरदार निभाएंगे। हालांकि इस खबर पर अर्जुन और पुष्पा के मेकर्स की तरफ से कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आई है। सलमान खान ने अपनी आने वाली फिल्म किसी का भाई किसी की जान से अपना नया लुक शेयर किया है। फोटो के साथ लिखा, वो था किसी का भाई, ये है किसी की जान। बता दें कि ये फिल्म 30 दिसंबर 2022 को रिलीज होने वाली है। अक्षय कुमार ने अपनी फिल्म Ram Setu से कुछ नई फोटोज अपने सोशल मीडिया पर शेयर की, साथ ही बताया कि फिल्म का ट्रेलर 11 अक्टूबर को रिलीज होने वाला है। Ram Setu 25 अक्टूबर को सिनेमाघरों में रिलीज होने जा रही है। वानर सेना स्टूडियोज नाम के एक एनिमेशन स्टूडियो ने Adipurush के मेकर्स पर पोस्टर चोरी करने का आरोप लगाया है। उनके मुताबिक फिल्म का फर्स्ट लुक, पोस्टर और टीजर से कुछ सीन उनके काम से चुराए गए हैं। हालांकि वो मेकर्स के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेंगे। उनके अनुसार पिछले कुछ सालों में ऐसा उनके साथ बहुत बार हुआ है, तो लड़ने का कोई पॉइंट नजर नहीं आता। Adipurush की trolling के बीच फिल्म के डायरेक्टर Om Raut ने उसे डिफेंड किया है। इंडियन एक्सप्रेस से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मुझे लोगों का रिएक्शन देखकर बुरा लगा, क्योंकि ये फिल्म बड़ी स्क्रीन के लिए बनी है, आप इसे मोबाइल फोन पर नहीं देख सकते। ओम कहते हैं कि अगर उनके पास चॉइस होती तो वो कभी भी टीजर को यूट्यूब पर पोस्ट नहीं करते। उन्हें बड़ी ऑडियंस तक पहुंचना था, इसीलिए ऐसा किया गया। Adipurush की रिसर्च और वीएफएक्स पर होती आलोचना पर ओम ने कुछ नहीं कहा। उन्होंने बस एक ही पॉइंट रखा कि इस फिल्म को सिर्फ बड़े स्क्रीन पर ही एंजॉय किया जा सकता है। आमिर खान की फिल्म laal singh chaddha Netflix पर रिलीज हो चुकी है। पहले आमिर ने कहा था कि थिएट्रिकल रिलीज के 6 महीने बाद ओटीटी पर फिल्म को रिलीज किया जाएगा, लेकिन रिलीज के 55 दिन के अंदर फिल्म ओटीटी पर आ गई है। Abhishek Bachchan Amazon mini TV के शो केस तो बनता है के सेट से उठकर चले गए। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक शो के दौरान कॉमेडियन परितोष त्रिपाठी ने अमिताभ बच्चन पर जोक किया। अभिषेक को यह पसंद नहीं आया और वो चलती शूटिंग छोड़कर चले गए। साथ ही कहा कि आप मुझ पर जोक कीजिए, लेकिन मैं अपने पेरेंट्स पर जोक बर्दाश्त नहीं कर सकता।
RRR के अमेरिकन डिस्ट्रीब्यूटर वेरिएंस फिल्म्स ने फिल्म को ऑस्कर के लिए सबमिट कर दिया है। 30 सितंबर को लॉस एंजलिस के चाइनीज थिएटर में फिल्म की स्क्रीनिंग रखी गई, जहां से ऑस्कर कैंपेन की शुरुआत हो गई। RRR को बेस्ट पिक्चर, बेस्ट डायरेक्टर जैसी तमाम बड़ी कैटेगरीज में नॉमिनेशन के लिए जमा किया गया है। शेखर कपूर की film What's Love Got to Do with It दुनिया भर के सिनेमाघरों में 27 जनवरी 2023 को रिलीज होने जा रही है। शेखर कपूर करीब 15 साल बाद डायरेक्शन में वापसी कर रहे हैं। इससे पहले उनकी आखिरी रिलीज 2007 में आई थी, Elizabeth the Golden Age. Sushmita Sen Voot Select की वेब सीरीज में काम करने वाली है। यहाँ वो ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट गौरी सावंत का किरदार निभाएंगी। सीरीज का नाम है ताली। सुष्मिता ने सीरीज से फर्स्ट लुक शेयर किया और बताया कि शूटिंग शुरू हो चुकी है। मीटू मामले के आरोपी साजिद खान बिग बॉस के नए सीजन से जुड़े हैं, जिसके बाद मंदाना करीमी ने बॉलीवुड छोड़ने का फैसला कर लिया है। चार साल पहले कई महिलाओं ने साजिद के खिलाफ सेक्सुअल अब्यूज जैसे आरोप लगाए थे। मंदाना भी उनमें शामिल थी। उन्होंने कहा कि वो ऐसी इंडस्ट्री का हिस्सा नहीं रहना चाहती जहां महिलाओं के लिए कोई सम्मान न हो। आयुष शर्मा ने अपनी तीसरी फिल्म अनाउंस कर दी है। फिल्म का टीजर रिलीज कर बताया कि ये माइथोलॉजिकल एक्शन एडवेंचर फिल्म 2023 में रिलीज होगी। रवि वर्मा और इमरान समराधिया इस फिल्म को बना रहे हैं। अयोध्या के राम मंदिर के मुख्य पुजारी सत्येंद्र दास ने आदि पुरुष को तुरंत बैन करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि फिल्म में भगवान राम, हनुमान और रावण को गलत तरीके से दिखाया गया है। आज के सिनेमा शो में इतना ही। आपके लिए इन खबरों को लिखा है हमारे साथी यमन ने। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक अपना ध्यान रखिए। शुक्रिया।
इंग्लिश वाली कौन सी फिल्में पक्के से देखनी है ये बताओ।
जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें Lallantop Cinema.